आज की वीडियो में बात करेंगे OnePlus 12 की। जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। वैसे मेरे पास OnePlus 12R भी है, कोशिश करूंगा इसकी भी एक वीडियो देने की। इतने लॉन्चेज हैं भाई आजकल, लेकिन मेरे पास ये OnePlus 12 है। याद है मैंने OnePlus 12 का फर्स्ट लुक शेयर किया था, जहाँ पे मैं ज्यादा बात नहीं कर सकता था, लॉन्च से पहले वो वीडियो बनी थी, मैंने बताया था वीडियो में। लेकिन मैंने कहा था कि मैं थोड़ा डिटेल में वीडियो लाऊंगा, तो मैं अनबॉक्सिंग वाले डे पे नहीं लाया था वीडियो, because मुझे थोड़ा सा चीजें और टेस्ट करना था, स्पेशली परफॉर्मेंस वगैरह, तो इसीलिए थोड़ा टाइम लिया। मतलब ये full detail long term review नहीं है, बट हमने इसको थोड़ा यूज किया, मैंने भी किया, थोड़ा टीम ने भी किया, तो इसका मतलब अब मैं इसके बारे में बेटर डिटेल दे सकता हूँ इस वीडियो में आपको। अब एक एक करके शुरू करते हैं। Price है वैसे इस फोन का twelve GB RAM two fifty six GB storage के साथ शुरू होगा ये, sixty four triple nine rupees, दो हजार का कार्ड डिस्काउंट एक्स्ट्रा है। फिजिकली अगर बात करें ये फोन कैसा लगा मुझे, जैसे OnePlus 11 मैंने यूज किया था, जब OnePlus 12 आता है ना पहले तो ये भारी फील होता है। OnePlus 12 का वेट है 220 ग्राम, हालांकि ये सबसे भारी फोन नहीं है। जैसे iPhone 15 Pro Max 221 ग्राम का है, S24 Ultra 232 ग्राम के आसपास है, तो सबसे भारी नहीं है ये, बस OnePlus 11 के कंपैरिजन में इसका वेट ज्यादा है। और ये होना भी था, रीजन सिंपल था, अभी 400 mAh battery extra, यानी कि 5400 mAh battery है, और पीछे वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन ऐड किया गया ना, तो इसकी वजह से वेट और थिकनेस पहले से थोड़ा बढ़ा है। लेकिन वैसे फोन का जो वेट डिस्ट्रीब्यूशन है, तो वेट डिस्ट्रीब्यूशन ठीक है दोनों साइड। और मैं ऐसे बाहर गया था तो OnePlus स्टोर दिखा मुझे, उसके अंदर जाके मैंने इसका दूसरा कलर भी देखा। पर्सनली मुझे ये OnePlus 12 का कलर ज्यादा अच्छा लगा। वैसे इसका ऑफिशियल नाम फ्लोई एमरेल्ड। और OnePlus 12 में अभी अलर्ट स्लाइडर ना राइट से लेफ्ट की तरफ आ चुका है, यहाँ पर पूरा पूरा ही आएगा, आधा कैसे आएगा। <laughs> तो इनिशियल चेंज लर्निंग कर्व हो जाता है ना, वो आदत हो जाती है। बाकी कुछ चीजें चेंज की गई थी तो मैंने बताया था आपको। IR blaster option add हो चुका है यहाँ ऊपर, 50 वोट वायरलेस चार्जिंग ऐड हो चुका है। नीचे जो यूएसबी चार्जिंग पोर्ट है ये यूएसबी 3.2 हो चुका है, पहले पुराने वाला था। और पेरिस्कोप 2x की जगह अभी 3x हो चुका है। वैसे पेरिस्कोप से मैंने ये कुछ अलग अलग फोटोज भी क्लिक करी है, अभी कैमरे की भी थोड़ा बात करेंगे। और कुछ चीजें जो रियल लाइफ में मुझे दिक्कत नहीं दिखी इन दिनों में, कॉलिंग ओके है, कनेक्टिविटी में कोई इशू नहीं दिखा, इनफैक्ट बात वगैरह करते हैं तो ईयर पीस काफी लाउड है। और जो इसका डुअल स्पीकर है बहुत अच्छी क्वालिटी है, तो स्पीकर अच्छा लगा मुझे। और साथ में जो हैप्टिक टाइपिंग के टाइम यूआई में या फिर कैमरा स्विच करते हुए अलग अलग जगह इंप्लीमेंट होता है, वो भी काफी अच्छी क्वालिटी का दे रखा है। हाँ, ये फोन लेकिन आईपी रेटिंग के साथ नहीं आता ऑफिशियली इंडिया में, इसके अंदर आईपी रेटिंग नहीं है। लेकिन एक चीज मुझे दिखा, एक्वा टच टेक्नोलॉजी। बेसिकली अगर आपके हाथ गीले हो या Display पे थोड़ा बहुत पानी हो, उस समय भी आप अपने फोन को यूज कर सकते हो। जब मैंने चेक किया, हाँ भाई सच में यूज कर सकते हैं। थोड़ा बहुत हिट एंड मिस यहाँ भी होता है, लेकिन थोड़ा बहुत, ज्यादा नहीं, मतलब आपका काम कर देगा, तो गिमिक ही नहीं लगा मुझे। वहीं पे अगर Display की बात करें, 6.82 इंच की ये एक QHD plus display है, Display 10 बिट कलर के ऑप्शन के साथ आता है, 120 हर्ट्ज LTPO है। और हाँ, ये 1 हर्ट्ज टू 120 हर्ट्ज स्विच करता है। और यहाँ पे मैं कुछ चीजें बताता हूँ। Display प्रोटेक्शन तो अच्छी है, गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 है। बाकी यहाँ पर आपको कर्व Display मिलता है फोन में, कर्व Display या फ्लैट Display आपकी अपनी पसंद हो सकती है। बाकी यहाँ पर Display क्वालिटी और ब्राइटनेस वगैरह की बात करें, सबसे पहले ऑन पेपर 4500 निट्स की ब्राइटनेस है, इंडोर Display काफी ब्राइट फील कराती है, आउटडोर विजिबिलिटी क्लियर है, बट हाँ on paper number of nits पे मत जाइएगा आप सिर्फ। बट मैंने एक वीडियो में अच्छे से समझाया था आपको कि जब maximum brightness number of nits दिया जाता है, अलग अलग ब्रांड अलग अलग तरीके से शो करते हैं। जब आप एचडीआर वीडियो देखते हैं वहां पे मैक्सिमम जा सकता है, या फिर पीक ब्राइटनेस के टाइम और इंडोर में अलग तरीके से काम करता है, ये अलग अलग नंबर्स होते हैं। इसका अगर ऑफिशियल वेबसाइट पे देखें तो 1600 निट्स लिखा हुआ हाई ब्राइटनेस मोड, और जब पीक की बात करते हैं तब 4500 निट्स जाता है, जो कि कुछ सर्टेन कंडीशंस होती है लाइक एचडीआर वीडियो वगैरह में जाता होगा। अब इसको मैं चेक नहीं कर सकता रियल वर्ल्ड में, लेकिन मैंने आपको एक्सप्लेन किया। बाकी यहाँ पे जब एचडीआर वीडियो प्ले करते हैं तो ब्राइटनेस जैसे एचडीआर वीडियो में बूस्ट हो जाती है, बिल्कुल वर्क कर रहा है सही से। यूट्यूब में चेक किया, इनफैक्ट नेटफ्लिक्स में ये एचडीआर और डॉल्बी विजन को भी सपोर्ट करता है। बाकी जो वीडियो देखने का एक्सपीरियंस है, जो कलर्स आते हैं Display पे, वो अच्छे आते हैं। इनफैक्ट जो इन Display फिंगरप्रिंट स्कैनर है, ये OnePlus 11 है, इसका भी काफी अच्छी पोजीशन पे था, थोड़ा ऊपर है, बट OnePlus 12 में ये थोड़ा और ऊपर हो चुका है, तो ज्यादा कंफर्टेबल पोजीशन पे है ये भी, तो सही है। बाकी मैंने जब इसका Performance Test किया ना, इस थोड़ा अच्छे से बात करते हैं। अगर हार्डवेयर की बात करें, सब कुछ लेटेस्ट है, Snapdragon 8 Gen 3 है, L P D D R five X RAM है, लेटेस्ट UFS 4 storage है, यहाँ कोई कमी नहीं है। अंतुतु स्कोर मैंने चेक किया 1.9 मिलियन के आसपास आता है परफॉर्मेंस मोड पे। थ्रोटल टेस्ट किया मैंने 81% नॉर्मल मोड पे, परफॉर्मेंस मोड पे 75%। हालांकि नॉर्मल यूजर परफॉर्मेंस मोड पे नहीं रखता फोन को ज्यादातर, बट मैं टेस्ट कर रहा था। बाकी मैंने इसको रियल लाइफ टेस्ट किया भाई, क्योंकि मुझे याद है मैंने जेरी रिग एवरीथिंग की वीडियो देखी थी जहां पे दिखाया गया था OnePlus 12 में काफी बड़ा कूलिंग चैम्बर यूज हुआ है, कुछ ज्यादा ही बड़ा साइज का। मैं कहा देखते काम कर रहा है कि नहीं, हालांकि अभी विंटर टाइम है, बट स्टिल मैंने अपना बेस्ट ट्राई किया। सबसे पहले मैं आउटडोर ले गया फोन को, OnePlus 11 के साथ OnePlus 12 दोनों में 4K 60 FPS recording करके रख दिया। इनिशियल टेम्परेचर 31 30 डिग्री के आसपास था दोनों फोन का, क्योंकि एक टाइम था जब OnePlus 9 Pro वगैरह याद है मुझे 4K 60 FPS पे OnePlus के फोन बहुत ज्यादा लॉन्ग टाइम की रिकॉर्डिंग नहीं करते थे, बहुत थोड़ा रिकॉर्डिंग करके रुक जाते थे। बट इसके अंदर मैंने रिकॉर्डिंग किया तो ये दोनों रिकॉर्डिंग करते चले गए। इनफैक्ट मैंने ना 30 मिनट रिकॉर्डिंग के बाद टेम्परेचर चेक किया था तो 40 41 डिग्री OnePlus 11 था, OnePlus 12 39 डिग्री के आसपास था। फिर मैंने रिकॉर्डिंग को और ज्यादा देर तक कंटिन्यू रखा, मैं कहा देखिए क्या टेम्परेचर और बढ़ता है, इसके बाद टेम्परेचर नहीं बढ़ा। OnePlus 11 में तो 8 Gen 2 था, बढ़िया बैलेंस करता था वो। OnePlus 12 में भी बढ़िया बैलेंस हो रहा है, यहाँ भी कोई इशू नहीं है। वन आवर की रिकॉर्डिंग करी मैंने, मैंने कहा बस अब बहुत हो गया, अब खुद ही रोक देता हूं मैं। अब इस टेस्ट को मैंने क्यों किया, सिंपल सी बात है, इससे पता लगता है कि अगर आप लॉन्ग टाइम वीडियो कॉल करते हैं, कहीं मीटिंग करते हैं, Camera यूज होता है ना, तो मुझे नहीं लगता कोई इशू होना चाहिए आपको। उसके बाद मैंने रेंडर टेस्ट भी किया, दो फोर के वीडियो को एक ऊपर एक टाइमलाइन में ऐड करके। OnePlus 12 ने Snapdragon 8 Gen 3 के साथ जल्दी रेंडर टेस्ट पास किया। उसके बाद गेमिंग टेस्ट बचा, एक वैसे नई गेम आई थी नेटफ्लिक्स पे फ्री हो गई थी, तो हमने इंस्टॉल कर दिया राजी। ऑलमोस्ट एंड होने वाला है वो गेम खेल खेल के। वो गेम बढ़िया चलती है, हीट करता हुआ नहीं दिखा। हमने बीजीएमआई को डेढ़ घंटे लगभग लगातार खेला और आप यकीन मानो टेम्परेचर थोड़ा सा ही वार्म हुआ था, ज्यादा गेन नहीं किया फोन ने। जब हमने जेंसिन इंपैक्ट ट्राई किया वन आवर, उसमें थोड़ा सा टेम्परेचर और गेन हुआ, वो थोड़ी और हैवी गेम है। बीजीएमआई तो काफी ऑप्टिमाइज होती जा रही धीरे धीरे, बट जेंसिन गेम का परफॉर्मेंस अच्छा रहा। इसमें भी थोड़ा टेम्परेचर गेन किया बट कोई मेजर हीटिंग इशू नहीं मिली। तो इन टेस्ट में मैं कह सकता हूँ परफॉर्मेंस तो नो डाउट काफी अच्छा है, थर्मल भी अच्छा कंट्रोल कर रहा है। तो यहाँ पे मैं कह सकता हूँ जो इसका कूलिंग चैम्बर है वो काफी सही काम कर रहा है हार्डवेयर के कॉम्बिनेशन के साथ। वैसे तो ऑफिशियली आपने सुना होगा ये मेंशन करते हैं ट्रिनिटी इंजन, मतलब अगर आपको कंफ्यूजन हो तो मैं आसान करके बता सकता हूँ। तो ट्रिनिटी इंजन कोई हार्डवेयर पार्ट नहीं है, कंफ्यूज नहीं होना आपको। इसको ऐसे समझिए एक सॉफ्टवेयर का पार्ट है जो कि सॉफ्टवेयर हार्डवेयर के कॉम्बिनेशन के साथ मिलके ऑप्टिमाइज करता है कि आपको बेटर परफॉर्मेंस मिल सके, बेटर गेमिंग मिल सके, या फिर रैम मैनेजमेंट को मैनेज करना हो, या फिर जिस भी तरीके से एक यूजर अपने फोन को ज्यादा यूज करता है उसके यूजर पैटर्न वगैरह को पहचान के तो फोन को उसके बिहेवियर के हिसाब से उसको ऑप्टिमाइज करने की कोशिश करता है। तो ये था इसका मतलब। बाकी इन रियल वर्ल्ड ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, वो मैंने आपको दिखाया क्या कैसे काम कर रहा है। उसके बाद यहाँ पर सॉफ्टवेयर की बात करें तो एंड्रॉइड 14 ऑक्सीजन ओएस 14 के साथ आता है। इन फ्यूचर चार साल का इसको सॉफ्टवेयर अपडेट, पांच साल का सिक्योरिटी अपडेट मिलेगा। अब यहाँ पे दो बातें, सबसे पहले ऑक्सीजन ओएस 14 में कुछ नए फीचर्स भी ऐड हो गए हैं, लाइक फाइल डॉक साइड में यहाँ कोई फोटो वगैरह रख के आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो, या फिर लिंक टू विंडो फीचर आ चुका है डायरेक्टली फोन को पीसी में एक्सेस करने के लिए। जाहिर सी बात है पहले वाला ऑक्सीजन ओएस नहीं है, बट अभी इसमें फीचर्स ज्यादा है, क्लीन है, तो ये चीजें पहले जैसी नहीं बट अभी भी इसको अलग बनाती है। और इनफैक्ट मैं चेक कर रहा था 120 हर्ट्ज ऑप्टिमाइजेशन कैसा है। सेटिंग में तीनों ऑप्शन मिलते हैं, 60 हर्ट्ज, हाई रिफ्रेश रेट या फिर अडेप्टिव। तो अडेप्टिव पे मोस्टली यूआई में काफी जगह पहले के कंपैरिजन में 120 हर्ट्ज काम करता है। बाकी हाँ कुछ एप्लीकेशन जैसे लाइक क्रोम, इसके अंदर 90 हर्ट्ज शो करता है, बट इसको अगर आप हाई 120 हर्ट्ज पे रख देते हैं तो क्रोम भी आपका 120 हर्ट्ज पे काम करने लग जाता है। इनफैक्ट मैंने एक और चीज नोटिस किया, हाई पर भी इसका refresh rate 1 to 120 hertz switch करते हुए दिख रहा था। उसके बाद मैं बात करूंगा इसके कैमरा के साथ मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा है। 50 megapixel main camera new Sony sensor के साथ, 48 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड है, 64 मेगापिक्सल 3x periscope है, और ये आता है हैसलब्लेड कोलैबोरेशन के साथ, और 32 मेगापिक्सल की सेल्फी। खैर यहाँ पे मुझे एक्सप्लेन करने के लिए थोड़ा सा मैं आसान करने की कोशिश करता हूँ, बिकॉज ऐसे लॉन्ग टर्म कैमरा टेस्ट नहीं किया गया है, बट मैंने ट्राई किया काफी सैंपल्स क्लिक करने की। तो मैं एक एक करके एक्सप्लेन करता हूँ। पहले तो मुझे एक चीज नोटिस हुआ जो कि मुझे लगता है सॉफ्टवेयर अपडेट से फिक्स करने की जरूरत है। अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा से जब फोटो क्लिक करते हैं, आपको तो पता होगा किसी भी फोन से जब लो लाइट में फोटो क्लिक करते हैं थोड़ा सा रुकना चाहिए आपको, जल्दी हटा लेंगे तो शेक हो जाती है फोटो, क्योंकि लाइट कैप्चर करने के लिए सेंसर को टाइम चाहिए। बट मैंने नोटिस किया इसका ultra wide angle camera day light में अगर फोटो क्लिक करके थोड़ा सा जल्दी हटा लेते हैं तो कई बार फोटो थोड़ी ब्लरी आ जाती है। बहुत ज्यादा देर नहीं होल्ड करना आपको, बस इंस्टेंट हटाना नहीं है, तो थोड़ा ये फास्ट किया जा सकता है सॉफ्टवेयर अपडेट से। लेकिन उसके बाद अगर बात करें जो मैंने फोटोज क्लिक किया, सबसे पहले मेन कैमरा फोटोज की बात करते हैं, मैंने डिफरेंट डिफरेंट क्लिक किया मैंने नोटिस किया फोटोज नेचुरल टोन, थोड़ा कॉन्ट्रास्टी साइड, इस तरीके से रिजल्ट देता है ये। डिटेल्स अच्छे हैं, डायनेमिक रेंज वगैरह डिसेंट बैलेंस करता है। लेकिन मैंने नोटिस किया लो लाइट में जहां डार्क एनवायरनमेंट है, नॉइज काफी अच्छा कंट्रोल करता है। ये फोटो देखो आप, फ्लावर पे रोशनी है बट बॉटम में जो ब्लैक पार्ट है नॉइज ज्यादा नहीं दिखेगी। या फिर ये फोटो देखो आप, अल्ट्रा वाइड, ये main, two X, three X, six X, तो यहाँ लाइट बैलेंस भी कर लेता हूँ, नॉइज काफी अच्छा कंट्रोल करता है। उसके बाद बात करें अगर पोर्ट्रेट फोटोज की, तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा one X, two X, three X portrait photos लेने का। ब्लर भी ठीक कर ले रहा है, थोड़ा आर्टिफिशियल साइड है, लेकिन एज डिटेक्शन मुझे अच्छा लगा। जैसे ये फोटो देखो आप, इन दो पोल के बीच में भी प्रॉपर इसने ब्लर किया है, तो पोर्ट्रेट अच्छी आ जाएंगी आपकी। और अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा की जो फोटोज आती है ठीक आती है, यहाँ पे अच्छी आ जाती है, डिटेल्स वगैरह भी अच्छी आ जाती है लाइट बैलेंस के साथ। और अगर बात करें इसके पेरिस्कोप लेंस की, ये थ्री एक्स पेरिस्कोप है, लेकिन आपको फोन के कैमरा में सेटिंग मिलती है, आप थ्री एक्स या फिर सिक्स एक्स तक भी जूम कर सकते हो। और सिक्स एक्स पे डिजिटल होगा बट काफी लॉसलेस जूम होता है, डिटेल ज्यादा गायब नहीं होती इसमें। ये जितनी फोटोज मैं आपको अलग अलग दिखा रहा हूँ ना, ये सारी फोटोज मैंने सिक्स एक्स जूम के साथ क्लिक करी है और सिक्स एक्स पे जो फोटोज आती है भाई अच्छी लगती है। बाकी आप मैक्रो फोटोज भी क्लिक कर सकते हो, अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा का यूज करता है ये। इस तरह से मैक्रो फोटो आ जाती है, डिटेल्स अच्छा है। और अगर बात करें तो ये आपका जो पेरिस्कोप लेंस है डिजिटली वन ट्वेंटी एक्स तक जूम करता है। जैसे ये फोटो मेन कैमरा से है, सिक्स एक्स जूम कर दिया तो ये रिजल्ट आता है, थर्टी एक्स कर दिया तो ये फोटो आती है, काफी यूजेबल आ सकती है यहाँ तक। बाकी जाने को वन ट्वेंटी एक्स तक जाता है, फिर वही फन के लिए हो जाती है सब फोटोज। और वीडियो की बात करें, वैसे एट के का ऑप्शन मिलता है, बट रियल लाइफ में मैं four K sixty F P S maximum shoot करता हूँ, तो फोर के सिक्सटी एफ पी एस आप शूट कर सकते हैं। आप फोर के थर्टी एफ पी एस पे चाहे तो ultra wide angle camera, main camera और टेलीफोटो लेंस तक जूम भी कर सकते हैं। बाकी एक चीज है, जूम करने के लिए यहाँ स्लाइडर मिलता है, तो इसकी हेल्प से आपको जूम इन जूम आउट करना पड़ता है। डायरेक्ट ऑप्शन नहीं है ultra wide, main, telephoto. I wish ये डायरेक्ट दिया होता। वीडियो क्वालिटी मुझे वन ऑफ द बेस्ट नहीं कहूंगा मैं, गुड इनफ कह सकता हूँ, डिसेंट बोल सकता हूँ। फोटोज मुझे ज्यादा अच्छी लगी इसकी।
वैसे इस बार आप सेल्फी कैमरा से भी 4K 30 FPS की वीडियो शूट कर सकते हैं, पहले ही नहीं होता था। तो कुछ ऐसी वीडियो क्वालिटी मिल जाएगी। स्टूडियो लाइट से ये आर्टिफिशियल लाइट था और अभी मैं बाहर जा रहा हूँ आउटडोर कंडीशन में, और ये धूप के अपोजिट अगर जाते हैं तो ऐसी वीडियो क्वालिटी मिलती है, तो ऑडियो वीडियो का अंदाजा लग जाएगा।
तो ये सारा कुछ मिलता है OnePlus 12 में। परफॉर्मेंस जिसका काफी अच्छा निकल जाता है, थर्मल काफी अच्छा कंट्रोल कर रहा है, बैटरी बैकअप भी ठीक है, हालांकि लॉन्ग टाइम नहीं टेस्ट किया जैसे मैंने कहा, बट 400 हंड्रेड एम एच एक्स्ट्रा है तो वो अपना काम करेगा, और चार्जर तो है ही है सुपर फास्ट। बाकी कई चीजें इंप्रूव की गई वो मैंने आपको बता दिया, वो अच्छी बात है। लेकिन यहाँ पर अच्छी बात यह है कि बॉक्स के अंदर सब कुछ मिलता है। हंड्रेड वोट का चार्जर है, एक अच्छी क्वालिटी का आपको बैक कवर भी मिल जाएगा और यूजर मैनुअल वगैरह मिलता है, और फोन के ऊपर स्क्रीन प्रोटेक्टर वैसे लगा हुआ आता है। आई होप मैंने काफी कुछ आपको बता दिया होगा इस फोन के बारे में। कोई सवाल हो, क्या कहना है, कमेंट में बताइए। और OnePlus 12R के बारे में भाई अगली प्लानिंग करने की कोशिश करता हूँ, क्या चाहिए बताइए, कंपैरिजन या क्या डायरेक्ट क्या चाहिए। और ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।